Hello students, how are you? Hope so you all are fine at your home. तो आज अपन एसएसटी क्लास सिक्स का आगे करेंगे प्रोसीड। अपना History का फर्स्ट लेसन चल रहा था what where how and when. इसमें अपने स्टडी किया था history and introduction, history why study it, and उसके आगे अपन ने कल पढ़ा था how geography influences History. ठीक है, इसके अंदर ये पूरा मैप है, ये आपने कर लिया होगा। कल अपने अर्ली सेटलर्स इन इंडिया भी पढ़ लिए थे। अब अपन आगे चल रहे हैं। आज हम पढ़ेंगे आज हम पढ़ेंगे टाइमलाइन इन History. ठीक है, डेट्स एंड इवेंट्स, यानी History में जो डेट्स और इवेंट है उसको अपन किस हिसाब से डिवाइड करते हैं। ठीक है, तो आपने कुछ ये जो टर्म्स है ये मतलब B C E, C E, ये जो सी ई है यहाँ पे, ये जो जीरो से आगे का जो हो गया ये हो गया अपना कॉमन एरा, और बी सी ई यानी बिफोर कॉमन एरा। ठीक है, ये हो गया बर्थ ऑफ क्राइस्ट। ठीक है ना, यहाँ पे बर्थ ऑफ क्राइस्ट। ठीक है, ये अपना यहाँ पे बिल्कुल जीरो पे बर्थ ऑफ क्राइस्ट है, और इससे पहले का और इससे बाद का जो अपन History स्टडी करते हैं वो अपन आगे थोड़ा ये पूरा पढ़ेंगे तो अपने समझ में आ जाएगा। ठीक है, इट क्या, हाँ देखिए जो भी है आपकी timeline, it took humans several thousands year to progress from being cave dwellers to creating highly developed civilizations, towns and cities. ठीक है ना, देखो पहले जो लोग थे वो क्या थे, कैव ड्वेलर्स यानी गुफाओं में रहने वाले थे, और अब है अपन क्या कि हाईली सिविलाइज्ड हो चुके हैं और अपन ने बहुत सारे जो टाउन और अच्छी बड़ी बड़ी जो सिटीज़ है उनको अपन ने डेवलप कर लिया है। Hence we study history in three broad division. पूरे इतिहास को अपन तीन मुख्य मुख्य भागों में, तीन बड़े बड़े भागों में बांटते हैं। कौन से? देखो, ancient history, medieval history and the modern history, यानी तीन पार्ट्स में अपन History को बांटते हैं। वैसे तो कितने हज़ारों साल जो पहले की History होगी तो कोई ना कोई चीज़ को अपन डिवाइड करते हैं ना, तो वैसे हम क्या करते हैं History को अपन mainly one two three parts में डिवाइड करते हैं, ancient, medieval and the modern history. ठीक है, अब देखिए ancient history, ancient history studies the period from five lakh B C to eight hundred A D. ठीक है, here B C Here B C and A D are terms use to measure time. ये जो बी सी और ए डी है ये किस लिए है, इससे अपन अंदाज़ा लगाते हैं भी ये क्या कहना चाहता है, ठीक है ना। बी सी ये इसके आगे अपन ये लिख दिया या ये लिख दिया, इसमें से अंतर क्या है वो देखिए आप। The birth of Jesus Christ is taken as the reference point from the which historians count dates. यानी ये एक, ये जो क्या था, the birth of Jesus Christ, इसको एक क्राइटेरिया मान लिया, ठीक है। इसके बाद की घटनाएँ और इससे पहले की घटनाएँ, ठीक है ना। इसके बाद की घटनाएँ तो हो गई अपनी बीसी, और उसके सॉरी इसके जो पहले की तो हो गई बिफोर क्राइस्ट, और जो बाद की होगी एनो डोमिनी, यानी उसके बाद में। अब देखिए, all dates before the birth of Christ are counted backwards. और ये जो है ये क्या है, जो उसके बर्थ से पहले की जो डेट है वो उल्टी गिनी जाती है। And are denoted by B C, और इसे हम क्या नाम से आगे लगाते हैं, हम लगाते हैं बी सी, यानी बिफोर क्राइस्ट, यानी इतने साल पहले किससे, the birth of Jesus Christ. Whereas the dates after Christ birth, जबकि क्या करते हैं अपन, क्राइस्ट के बर्थ के बाद की जो डेट है are counted forwarded and denoted by A D, यानी एनो डोमिनी, जिसका मीन है the year of the year of the Lord, ठीक है। एडी जो आपके आता है, जो बार बार आता है, एनो डोमिनी, और इसका पूछ ले मीनिंग, तो मीनिंग हो गया the year of the Lord, यानी इसके बाद की जो इवेंट है, बाद के जो अपने घटनाक्रम है वो एडी आते हैं, और इससे पहले के होते हैं उनको बीसी। अब देखिए, for example one thousand B C means thousand year before Christ, before Christ birth, यानी एक हज़ार साल पहले किसके, अपने जो उनके भगवान थे लॉर्ड क्राइस्ट के बर्थ से एक हज़ार पहले की घटना का, घटना का हम बात कर रहे हैं। And the one thousand A D means thousand year after the birth of Christ, और यहाँ पे ए डी लगा दिया तो इसका मतलब हो गया कि एक हज़ार बाद की बात कर दी। मान लीजिए ये जीरो, ये तो कब है, this is the time of birth of Jesus Christ, और इससे अपन बात करें थे एक हज़ार साल पहले, वन थाउजेंड ईयर अगो और वन थाउजेंड ईयर आफ्टर। तो यहाँ पे जो आफ्टर में तो अपन लगाएंगे एडी, और यहाँ पे बीसी ठीक है? अब है तो ये भी वन थाउज़ेंड ये भी वन थाउज़ेंड तो एडी और बीसी से अपने को पता चलता है कि हम कौन से पर्टिकुलर टाइम पीरियड की बात कर रहे हैं। When shown on the timeline see अब ये चीज़ मैंने आपको बार बार एक दो बार बता दी, ऊपर इसमें साफ साफ लिखा हुआ है। भी ये हो गया अपना ज़ीरो जो जीसस क्राइस्ट का बर्थ हो गया, इससे बाद में सी और पहले बी सी ठीक है ना कॉमन एरा और B C before common era ठीक है। One thousand B C comes after two thousand B C अब देखिए, ये क्या बोल रहा है कि वन थाउज़ेंड बी सी है ना, ये come after two thousand B C अब वन थाउज़ेंड बी सी ये टू थाउज़ेंड बी सी के बाद में आया है। अपन जो कैलकुलेशन करते हैं तो वन टू थ्री ऐसे करते हैं तो हिसाब से तो वन थाउज़ेंड के बाद में आना चाहिए टू थाउज़ेंड लेकिन ये डेट है, ये पहले की है और ये डेट है बाद की है। मतलब ये हो गया ज़ीरो तो ज़ीरो से टू थाउज़ेंड ईयर पहले और वन थाउज़ेंड ईयर पहले तो बताओ कौन सी ओल्डेस्ट इवेंट हुई? एक तो अपने कोई भी इवेंट हुआ है टू थाउज़ेंड ईयर बी सी और एक हुआ है वन थाउज़ेंड ईयर बी सी तो कौन सी घटना सबसे नई होगी इनमें, इनकी बात करते हैं कंपेरेटिवली तो कौन सी होगी? ये ऐसे तो अपने को देखने में लगता है अभी टू थाउज़ेंड है तो इसमें आपका थोड़ा सा एक बार आप इस चीज़ को थोड़ा ध्यान से देखोगे तो आपके कभी कन्फ्यूजन नहीं होगा। ये बार बार लिखा हुआ था, आगे अपना सारा इसी पे जो सिस्टम चलना है अपनी एंशिएंट History है वो तो इस चीज़ को खास तौर से आप ध्यान रखोगे, ठीक है ना। देखो, अब B C comes after two thousand B C while two thousand A D comes after one thousand A D आ गया टू थाउज़ेंड ए डी कम, लेकिन ए डी की अपन बात करते हैं एनो डोमिनी, तो वो तो अपने वही चीज़ आएगी वन टू थ्री जो अपने कॉमन अब जो चल रहा है, यानी वन थाउज़ेंड के बाद में क्या आएगा, टू थाउज़ेंड आएगा। अपन बात करते हैं ए डी की, ठीक है, और ये पीछे था ए बी सी, ठीक है। अब देखिए now days historians used B C E, अब उन्होंने ए डी और बी सी की जगह क्या बी सी और सी ई यूज करना शुरू कर दिया instead of B C and A D. आजकल जो हिस्टोरियन है, इतिहासकार है, उन्होंने बी सी ई और सी ई यूज करना शुरू कर दिया instead of B C and A D, यानी बी सी और ए डी की जगह इन्होंने बी सी ई और सी ई ये इन इनको यूज करना शुरू कर दिया इन प्लेस ऑफ इनके, ठीक है। अब देखिए इनका मतलब क्या होता है। बी सी ई मैंने बताया था, B C E stands for before common era and C E means common era, ठीक है। तो आपको ए डी का भी, ए डी और बी सी का भी पता होना चाहिए और आपको ए, ये बी सी ई और सी ई, सी ई का भी पता होना चाहिए।
If the exact date of an event is not known, अगर किसी भी आ, कोई भी जो घटनाक्रम है उसकी अपने को एग्जैक्ट डेट नहीं पता, the word circa is added before the date. तो इससे पहले इस वर्ड को आगे लगाया जाता है जिसकी अपन एग्जैक्ट अपने को डेट या टाइम पीरियड अपने को नहीं पता हो, अप्रोक्सीमेट अपन किसी टाइम की बात करते हैं तो उससे पहले अपन पर्टिकुलर इस वर्ड को यूज में लेते हैं, ठीक है। The both the if the both date of two events are either BC और CE, we simply subtract the lesser date from the greater one. अगर क्या है कि the both of the date of two events are the either BC, यानी इनमें से एक हो, ठीक है, तो क्या करते हैं, we simply subtract the lesser from the greater. तो हम क्या करते हैं, थोड़े वाली जो डेट है उसको ज़्यादा वाली डेट से क्या करते हैं, घटाते हैं, सब्ट्रैक्ट करते हैं। जैसे 2000 B C E minus 1000 B C E is equal to 100 year to determine the time difference. तो इनके अंतर का जो अब बात करते हैं, अभी देखो ये अपना है जीरो, ये क्या है जीरो, इससे 1000 और ये बताया 2000। अब ये कहते हैं इन दोनों, ये दो क्या है, यहाँ पे कोई भी अपने इवेंट हुए हैं। अब ये कहते हैं वाज the difference between, यहाँ पे क्या है बी सी है और यहाँ पे बी सी, ठीक है, या बी सी ई मान लो आज के हिसाब से, ठीक है। तो इनके बीच में ये पूछ लेगा was the difference between two events, ठीक है ना, इनके बीच में कितने टाइम का अंतर था। तो अपने अपन सिंपली 2000 से 1000 क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे, तो अपना आंसर आ जाएगा 1000 ईयर का इनमें क्या था, डिफरेंस था। लेकिन but one date is B C, अगर वन डेट इनमें से एक डेट तो क्या है बी सी ई है एंड अदर is C ई, और दूसरी डेट है वो क्या है सी ई है, तो क्या करते हैं, we add the two dates to obtain the time difference. और हम इसका जो टाइम डिफरेंस है वो प्राप्त करने के लिए क्या करते हैं, इन दोनों को ऐड करते हैं, ठीक है। The time difference between 1000 B C E and 1000 C E is 1000, 1000 plus 1000 two thousand। अभी देखिए कैसे, ये अपना क्या है जीरो, ठीक है, इससे बात कर रहे हैं अपन कितने 1000 ईयर पहले की बात कर रहे हैं, तो इसको अपन क्या लिखेंगे बी सी ई। और अब ये हो गया अपना, अब बात कर रहे हैं 1000, अब आज आगे की मतलब ठीक है, ये सी ई। तो अब इनके बीच में कोई पूछ ले कि इस इवेंट के बीच में और इस इवेंट के बीच में कितना डिफरेंस है, ठीक है ना, इनके दोनों जो, जो हुए थे इवेंट, इनके बीच में कितना डिफरेंस है, तो इसके लिए आप क्या करोगे, उसमें तो अपने किया था कि जो क्या थी, जो सबसे ज़्यादा थी उसमें से सबसे कम को सबसेट किया था। अब तो एक जैसी, एक जैसी क्यों, मान लो ये है, छोड़ो, अब ये है मान लो, अब बात करते हैं, ठीक है, वन थाउजेंड की बजाय यहाँ पे तो वन थाउजेंड बी सी है और यहाँ पे टू थाउजेंड सी ई है, तो यहाँ पे इसमें से आप ये सबट्रैक्ट थोड़ी कर दोगे। यहाँ पे क्या करो, ये बी सी वो तो दोनों की सेम होता, वो कंडीशन थी। यहाँ क्या करोगे आप, यहाँ पे one thousand B C E added by two thousand C E is equal to three thousand year, ठीक है ना। ये इन दोनों के, दोनों पर्टिकुलर इवेंट्स के बीच में जो टाइम का वो क्या है, डिफरेंस है। I got it, ठीक है, कोई ज़्यादा हार्ड एंड फास्ट नहीं है। होपफुली आपको समझ में आ गया हो, एक दो बार आप और पढ़ोगे तो आ जाएगा, ऐसी कोई चीज़ नहीं है, ठीक है ना। What date would you give to the, the what date would you give to Christ birth, कौन सी डेट आप उनके बर्थ को मानोगे। How would you date an event that happen three thousand years ago from the present, और आज से थ्री थाउजेंड ईयर अगो जो है उसको आप जो, जो भी कोई पर्टिकुलर कोई मान लो इवेंट हुआ है तो उसको आप क्या नोट करोगे, तो ये आप अपना थोड़ा करके देखोगे, ठीक है। देखिए पीपल ऑन मूव, तो ये अपन क्या करेंगे, कल करेंगे। आज अपन ये थोड़ा सा, वैसे तो ज़्यादा हार्ड तो नहीं है, लेकिन फिर भी एक बार थोड़ा सा समझना ज़रूरी है। तो आप इसको क्या काम करोगे, कम से कम मिनिमम फाइव टाइम आप इसको रीड करोगे, ठीक है, जितना भी ये छोटा सा पैसेज है। इसके बाद में आप ये लिख के देखोगे अंदाजे से कम से कम है ना फिफ्टीन, यानी फिफ्टीन आप कोई भी करोगे, कोई भी आपने ये मान लिया जीरो, इससे पहले की कोई फिफ्टीन इवेंट और इसके बाद में, तो इसके बाद में ये जो अपने इसने किया ना वो आप करके देखोगे, ठीक है ना। यानी कोई भी आपने अंदाजे से मान लिया अभी ऐसा हुआ, ये इतने कुछ भी लिख लिया आपने, अंदाजा लिख दिया, इसमें ये बी सी कर लो, कुछ भी यहाँ पे लिख दो एट हंड्रेड सी ई, तो उनके बीच में ऐड सब्सट्रैक्ट जो भी चीज़ें मैंने जो बताई है ना, तो वो आप अच्छे से क्लियर करोगे। आज के बाद में ये आपके कोई डिफरेंस, अपने मतलब कोई कन्फ्यूज़न नहीं होना चाहिए कि क्या होता है बी सी ई, क्या सी ई होता है, क्या ए डी होता है, ठीक है ना। तो ये सारी की सारी चीज़ें आपको क्लियर होनी चाहिए और अपन कल आगे से इस लेसन को स्टडी करेंगे, ठीक है। तो होमवर्क आपको मैंने बता दिया है, अच्छे से इस चीज़ को आप अच्छे से कैलकुलेट करके देखोगे। और पीछे वाला जो था आपने वो आपने लर्न कर लिया होगा, अगर नहीं किया कुछ लोगों ने तो वो भी बता देता हूँ अपने इंडिया के जो भी सारे states and their union sorry India के states and union territories as well as their capital, ये सारा का सारा जो आपको है अच्छे से लर्न करना है, ठीक है। Okay, thank you, have a nice day, stay home, stay safe.